नमस्कार फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ सभी लोग फेस्टिवल्स का आनंद लेने के लिए तैयार होंगे। तो मैं आज फिर आपके सामने आ गई हूँ फेस्टिवल्स के लिए भी कुछ टिप्स लेकर के, कुछ ट्रिक्स लेकर के। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो सबसे पहले ना मैं आपको बताती हूँ कि अक्सर हम लोग आलू का पराठा बनाते हैं, कचौड़ी बनाते हैं, या कई बार ना हमारे घर में आलू फोड़ने, आलू बहुत गर्म होता है और उनको फोड़ने के लिए ना हमारे पास पोटैटो मैशर नहीं होता है, तो हम क्या करें। वैसे मैं दही चलाने वाली रई से भी फोड़ती हूँ, लेकिन ये आज मैं आपको एक अलग तरीका बता रही हूँ। आप एक कटोरी लीजिए और उससे घुमाते हुए सारे आलू को इस तरह से फोड़ लीजिए, बिल्कुल भी गांठ आलू में नहीं रहेगी। बिल्कुल आप एक बार इसे प्रयोग करके देखें। नेक्स्ट टिप है दोस्तों, इस समय बारिश में जो आलू आते हैं ना वो बहुत गीले गीले से होते हैं उबालने के बाद में। तो इसके लिए क्या किया जाए, जब हम आलू के पराठे बना रहे हैं या कचौड़ी बना रहे हैं तो हम क्या करें, गीले गीले से अगर आप कचौड़ी या आलू का पराठा बनाएंगे तो फटेगा। तो आपको क्या करना है, कोई सा भी नमकीन आपके घर में बेसन का हो या आलू का हो, थोड़ा सा नमकीन डाल करके आप इसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। तो ये जो सेव होते हैं ना वो क्या करेंगे, मिक्सचर मत डालिएगा, सेव जो होते हैं ना वो आलू की जितनी भी नमी होती है ना उसको पूरा सोख लेंगे। उसके बाद आप अगर फ्राई करके पराठा बनाते हैं तो बनाइए, अगर आप बिना फ्राई किए बनाते हैं तो बनाइए। एकदम से आलू है ना सारी नमी सूख जाएगी और आलू थोड़ा सा ठोस जैसा हो जाएगा। आप एक बार ज़रूर प्रयोग करके देखिएगा, मैंने इसे प्रयोग किया था तभी मैंने फिर आपको बताया है। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि कई बार हम बटर पनीर मसाला बनाते हैं या पालक पनीर बनाते हैं और वो बच जाता है, थोड़ा सा भी बच जाता है तो ना हमारा फिर फेंकने का मन नहीं करता है, हमें लगता है इतनी महंगी सब्जी घर में बनी है, इसको क्यों फेंका जाए। तो दूसरे दिन आप क्या करिए ना, उसकी रोटी या पराठा बना लीजिए। और उसे बनाने के लिए आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कीजिए, थोड़ी सी अजवाइन डालिए और थोड़ा सा बेसन डालिए और इसके बाद में इस आटे को गूंथ लीजिएगा। हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं मिलाना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अच्छे से आप इसका मसल मसल के आटा गूंद लीजिए, थोड़ा सा प्रेशर दीजिएगा ताकि जो पनीर है वो पूरा अच्छे से आटे में मैश हो जाए। आ, इसको आप पीस भी सकते हैं, लेकिन पीसने की अपेक्षा अगर आप ऐसे ही बनाएंगे ना पराठा तो ज़्यादा अच्छा बनता है, क्योंकि जो पनीर का क्रंच है ना वो फिर पराठे में आ जाता है। और इससे हम बनाएंगे लच्छा पराठा। लच्छा पराठा बनाना कई बार लोगों को ना बहुत मुश्किल सा लगता है, लेकिन मैं आज आपको एक बहुत ही आसान सा तरीका बना बताऊंगी जिससे आपका लच्छा पराठा बहुत आराम से और अच्छे से बन जाएगा। तो ये देखिए हमने आटा को गूंद लिया है और आटा गूंदने के बाद में जैसे हम रोटी बेलते हैं बिल्कुल उसी तरह से आपको पराठे को बेलना है। रोटी बड़ी सी रोटी बेल लीजिएगा, थोड़ा सा ऑयल लगाइए, थोड़ा सा आटा डालिए और जैसे हम तिकोना पराठा बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से, कोई प्लेट्स नहीं डालनी है, कुछ नहीं डालनी है। उसके बावजूद भी ना पराठा इतना क्रिस्पी और करारा बनेगा। देखिए सेकंड फोल्ड में भी हमने थोड़ा सा तेल डाला, आटा डाल दिया और उसके बाद में फिर फोल्ड कर दिया। इस इसी तरह से ना हमको चार पांच फोल्ड लगा लेने हैं जितने कि मैंने यहाँ पर लगाए हैं।
आप देख सकते हैं कि मैंने कितने सारे फोल्ड लगा करके ना, हर फोल्ड में हमें ऑयल और आटे की एक परत लगा देनी है और फिर आप इस पराठे को बेल लीजिएगा। बिना कुछ भी नहीं करना है, जैसे आप नॉर्मल पराठा बेलते हैं बिल्कुल वैसे बेलिए और वैसे ही तवे पर डालकर दोनों तरफ़ घी लगा करके सेक लीजिएगा। बहुत बढ़िया और बहुत क्रिस्पी करारा सा पराठा बनता है। इसे आप चटनी के साथ खाइए, सॉस के साथ खाइए या अचार के साथ या फिर दही के साथ, किसी के किसी के भी साथ आप इस पराठे को खाएँगे ना, बहुत टेस्टी लगेगा, बहुत ही अमेजिंग लगेगा। तो दोस्तों ये देखिए बढ़िया सा क्रिस्पी कराठा पराठा बन करके हो गया है तैयार। अब आप इसे मन चाहे अचार, चटनी किसी के भी साथ खाइए, लंच बॉक्स में रखिए या फिर यहीं पर चाय के साथ खाइए। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि अक्सर ऐसा होता है कि हम गुलाब जामुन बना रहे हैं, बनाते हैं या कोई भी चीज़ बनाते हैं और उसके बाद उसकी चाशनी बच जाती है। तो अब इस बची चाशनी से हम क्या करें, यहाँ पर मैं आपको, मैंने पहले अपने वीडियोज़ में चाशनी के बहुत सारे यूजेज बताए हैं, पर आज मैं बिल्कुल नया यूज़ लेकर के आई हूँ। इस समय बारिश का मौसम चल रहा है और हमें अक्सर कुछ मीठा खाने की क्रेविंग होती है, तो चाशनी जो हमारे घर में पड़ी हुई है उसे डालिए आप एक बाउल में और उसी में डाल दीजिए थोड़ी सी बूंदी। जैसे कि यदि आपकी एक कप चाशनी है तो आप दो कप उसमें बूंदी डाल लीजिएगा और इसे हम कर देंगे माइक्रोवेव। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो चाशनी को गर्म कर लीजिएगा और फिर उसमें बूंदी डालिएगा। और इसके बाद में हम क्या करेंगे, थोड़ी सी बूंदी मुझे कम लग रही थी तो मैंने इसमें बूंदी थोड़ी और ऐड की है। इसके बाद हम क्या करेंगे ना कि बूंदी को, इसको पूरे को ढक कर रख देंगे 15 से 20 मिनट के लिए। आप आश्चर्य करेंगे कि जब 15 से 20 मिनट के बाद में आप इसको खोलेंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि ये आपने बूंदी नहीं बनाई है। बिल्कुल अमेजिंग सी, देखिए पूरी चाशनी बूंदी ने सोख ली है। अब इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दें, चाहे थोड़ा सा गुलाब जल डाल दीजिए और इसके थोड़े से खरबूजे के बीज मैंने डाल दिए हैं, थोड़े सी रोज़ पेटल्स डाल दिए हैं। बिल्कुल बाज़ार वाली बूंदी का टेस्ट इसमें आएगा दोस्तों, इस बात की गारंटी है। एक बार ज़रूर प्रयोग करके देखिएगा। या फिर कई बार आप सारे कौन इतना झंझट करे कि बूंदी बनाओ फिर चाशनी में डालो, चाशनी बनाइए, रेडीमेड बूंदी लाइए और बूंदी तैयार कर लीजिए। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि जब भी हम ब्रेड रोल वगैरह बनाते हैं ना तो क्या होता है कि हम जैसे ही डालते हैं तो कढ़ाई में चिपक जाते हैं, फिर जब हम कलछी से उन्हें छुटाने की कोशिश करते हैं तो फट जाते हैं और उनमें तेल भर जाता है। ऐसा दोस्तों इसलिए होता है कि हमारी कढ़ाई का तेल का टेम्परेचर जब कम होगा और कम में आप डालेंगे ना तो वो उसमें चिपक जाता है। तेल को अच्छे से मीडियम आंच पर गर्म कीजिए और उसके बाद में आप इसमें जब ब्रेड रोल को डालेंगे ना तो ज़रा भी नहीं चिपकेंगे, आप ज़रूर से प्रयोग करके देखिएगा। इसके अलावा जब भी आप ब्रेड रोल बनाते हैं ना तो हमेशा उसे तेज़ आंच पर बनाइए, उलटते पलटते रहिए। अगर आप धीमी आंच पर बनाएंगे तो ब्रेड रोल में तेल घुस जाएगा, तेल भर जाएगा और फिर वो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि इस समय आ, सावन का महीना चल रहा है, हम लोग व्रत रखते हैं, उपवास रखते हैं। तो व्रत में अगर आप हेल्दी डिश खाने की इच्छा रखते हैं तो एक कप साबूदाना को लेकर मिक्सी में ग्राइंड कर लीजिए और फिर दो कप लीजिए पानी, उसमें से एक कप पानी हमने इसमें यहाँ पर डाल दिया है। बारीक कटी हरी मिर्च, तिल्ली, गाजर किसी हुई और हरा धनिया डाल करके सेंधा नमक डाल दीजिए और इसके बाद में जो हमने साबूदाने का आटा पीसा है ना, उसे हम इसमें डाल देंगे। जैसे ही आप चलाएँगे और आपको थोड़ा सा गाढ़ा लगेगा तो बचा हुआ पानी भी इसमें धीरे धीरे करके डाल दीजिएगा। इसके बाद में इसको अच्छे से चलाइए ताकि इसके जो लम्स हैं ना वो ख़त्म हो जाएँ। अच्छे से चलाने के बाद जब पूरा मिश्रण एक जैसा हो जाएगा ना तो आपको क्या करना है कि इसमें आप थोड़ी सी चाहें तो काली मिर्च डाल दीजिए, इससे जो इसका फ्लेवर है, टेस्ट है, वो बहुत अच्छा हो जाता है। इसके बाद हम इसको जमा देंगे एक ट्रे में। एक ट्रे में आप इसको पलट लीजिए और उसके बाद इसको जमा दीजिए। थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए और उसके बाद में जैसे जमाने में आपको अगर दिक्कत हो रही है ना, गरम गरम लग रहा है, तो आप एक कटोरी लीजिए, उसमें थोड़ा सा घी लगाइए और फिर इसकी बर्फ़ी जैसी जमा दीजिए। चौकोर चौकोर पीसेस हम इसमें से कट कर लेंगे। चौकोर एकदम से स्क्वायर पीसेज आप चाहें तो लंबे भी कट कर सकते हैं। और इन पीसेस को हम एक पैन में डालेंगे थोड़ा सा ऑयल या घी और उसके बाद में इन पीसेस को हम उस कढ़ाई पैन में डालकर ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेंगे। आँच हमको मीडियम रखनी है जब तक ये हल्के से ब्राउन नहीं हो जाते हैं। ये खाने में बहुत हेल्दी होते हैं, टेस्टी होते हैं। इसके साथ आप फलाहारी चटनी से खा सकते हैं या चाय से खा सकते हैं या दही से खाएँगे, वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए बीच में बीच में हमने उलटते पलटते हुए हमारे जो स्क्वायर्स हैं इनको हमने कर लिया है ब्राउन और जैसे ही ये ब्राउन होंगे ना तो आप इनको उतार लीजिएगा। उतारने के बाद में फिर आप इसे खाइए हरी चटनी या किसी भी चीज़ से। मैंने छू के देखा है कि क्रिस्प कितना हुआ है। ये देखिए कितनी बढ़िया सी व्रत की रेसिपी बन करके तैयार हुई है, हेल्दी भी, क्योंकि व्रत का फ़ायदा तो तभी है जब हम ऑयल थोड़ा सा कम खाएं। नेक्स्ट पे दोस्तों कि जब भी हम चीला या डोसा बनाते हैं तो कई बार ना हमारे पैन में चिपक जाता है तवे पर। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना है कि जब भी आप डोसा चीला बना रहे हैं तो उससे पहले थोड़ा सा तवे पर डाल दीजिए ऑयल या घी और उसके बाद ना उस पर आधा प्याज लीजिए, फोर्क में लगाइए और फिर आप इस पर अच्छे से रगड़ दीजिए। इससे क्या होता है ना कि तवे की ग्रीसिंग हो जाती है और हमारा डोसा या चीला इसमें चिपकता नहीं है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर आज रागी का डोसा बनाया था तो मैंने इस पर डाला है। फिर किनारे से धीरे धीरे आप सुटाते जाइए, पूरा चीला या डोसा है ना बहुत अच्छे से निकलेगा। हर बार जैसे आपने एक चीला बना लिया, जब दूसरा चीला डालने जा रही हूँ उससे पहले आप फिर से प्याज घुमा दीजिए फोर्क में दबा करके, और जब भी मतलब हर एक के बाद में आप घुमाते जाएंगे ना तो आपका डोसा या चीला इस पर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। आप देख सकते हो कि बिल्कुल भी नहीं चिपका है। नेक्स्ट पे दोस्तों की मलाई हम लोग फ्रिज में इकट्ठे करते हैं। हमेशा मलाई को ना फ्रीजर में इकट्ठा कीजिए और जब मलाई पर्याप्त हो गई है कि आपको लग रहा है घी निकालना है तो आपको क्या करना है, इसको आप ओवरनाइट बाहर निकाल कर रख दीजिए। तो मलाई का जो टेम्परेचर है वो रूम टेम्परेचर पर जब आ जाएगा तो आप थोड़ी देर जैसे ही उसको चलाएंगे ना, कोई बर्फ़ नहीं डालनी, कोई गर्म पानी नहीं डालना है, जैसे ही आप थोड़ी देर चमचे से ही चलाएँगे ना तो आपके जो मक्खन है वो ऊपर ऊपर आ जाएगा। फिर आप उस मक्खन को कढ़ाई में डाल लीजिए और उसमें डालिए एकदम ठंडा पानी। तो उससे क्या होगा कि जितना भी इसमें दूध है, वो सारा का सारा दूध कढ़ाई में आ जाएगा और मक्खन एक साइड हो जाएगा ठंडाई के कारण। और अगर आपके पास ठंडा पानी नहीं है तो आप आइस क्यूब्स डालकर नॉर्मल पानी डाल लीजिए। अब इस दूध को मैंने निकाल लिया अलग एक बाउल में और अब घी को हम कर लेंगे गर्म। आप देखेंगे कि एक मलाई से पंद्रह दिन की मलाई है ये मेरी, लगभग दो से तीन बार इसमें पानी डाल करके दूध को अलग कीजिएगा तो जो बटर है ना, उसमें दूध की मात्रा बहुत कम रह जाती है और फिर जो घी बनता है और उसमें जो वेस्टेज होती है वो भी बहुत कम होती है। अब मैंने इसको गैस पर चढ़ाया है। गैस को अगर आप खड़े रह सकते हैं तो गैस को फुल फ्लेम पर रखिएगा और अगर आप धीमी आँच पर रख रहे हैं, दूसरे काम करना चाहते हैं तो धीमी आँच पर रख दीजिए। बीच बीच में इसको चलाते ज़रूर रहिएगा। अगर आप बीच में नहीं चलाएँगे तो क्या होगा कि ये नीचे से जल जाएगा। तो अगर आप बिगिनर्स हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिएगा। और अगर पुराने हैं तो एक लाइक तो दोस्तों बनता ही है ना। ये देखिए कितना बढ़िया सा घी बन के तैयार हो। अब जो दूध हम, दूध का क्या करें, दूध को हमने जो निकाला है उस दूध को हम चढ़ाएँगे गैस पर। दूध को उबाल जैसे ही आएगा तो इसमें थोड़ा सा एक चम्मच लीजिए सिरका और उसमें एक चम्मच मिला लीजिए पानी और फिर इसको धीरे दो तीन बार में आप दूध में डालिए, चलाते रहिए। ये देखिए दूध पूरा क्रम्बल हो चुका है और इसका पनीर अलग हो गया है, पानी अलग हो गया है। चलनी लीजिए, उसमें कपड़ा बिछा दीजिए और इसके बाद में ये जो क्रम्बल किया हुआ हमारा दूध है उसे आप इसमें डाल दीजिए। ठंडा पानी ऊपर से डालिए ताकि विनेगर का जो टेस्ट है वो पूरा इसमें से निकल जाए। उससे एक और फ़ायदा होता है कि ठंडा हो जाता है और उसके बाद में दबा दीजिए। आप खुद देखोगे कि आपने घी बनाया, साथ के साथ में सब्जी बनाने के लिए आपने पनीर भी तैयार कर लिया। ये देखिए बढ़िया सा कट कर लीजिए इसको। हाँ, ध्यान रखिएगा कि पनीर को बहुत ज़्यादा देर तक दबाकर मत रखिएगा, वरना उसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है। इस पनीर को आप चाहें तो तुरंत सब्जी बनाएं। आप देख सकते हैं कितना स्पंजी बना। अब बचा है हमारा ये मटेरियल जो घी वाला है। अब इसको हम क्या करेंगे कि जब भी आप कोई भी सब्जी बनाने जा रहे हैं, जैसे मैं सब्जी बनाने जा रही हूँ अभी पनीर की ही, आलू पनीर की सब्जी, तो मैंने उसमें उसको मसाले के साथ पीस कर सब्जी में डाल दिया है। बढ़िया एकदम तरी वाली सब्जी तैयार होती है। नेक्स्ट पे दोस्तों के कद्दू के छिलके, कद्दू हमारे घर में हम बनाते ही हैं तो कद्दू के छिलके को कभी मत फेंकिए। इसका जो ठेचा है ना वो बहुत अच्छा बनता है। इसमें डालिए थोड़ी सी मूंगफली दाना, थोड़ा लहसुन डालिए, खूब सारी हरी मिर्च डाल दीजिए, लाल मिर्च डालिए, थोड़ी धनिया पत्ती डालिए और थोड़ा सा साबुत साबुत धनिया डाल करके और सौंफ डालकर नमक डालिए। मैंने यहाँ पर खटाई के लिए अमचूर डाल, सॉरी कच्चा आम डाल दिया है। आपके पास खटाई है आप वो डाल सकते हैं। बहुत बढ़िया ठेचा बन करके तैयार होता है। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि जब भी हम आप बालों में मेहंदी लगाते हैं तो मेहंदी जब पूरी तरह तैयार हो जाए तो उसमें दो चम्मच दही ज़रूर डाल लीजिएगा। उससे क्या होता है कि हमारे बाल एकदम ना रूखे नहीं होते हैं धोने के बाद में, एकदम शाइनी और और अच्छे से स्मूथ बाल रहते हैं। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि बाज़ार में आप देखते होंगे कि जो अनियन मिलता है ना, पिंक कलर का, पिंक अनियन जो मिलता है, उसे हम कैसे बनाते हैं। तो मैं साबुत नहीं बना रही हूँ, मैंने इसको कट कर लिया है क्योंकि साबुत बनाने से वेस्टेज बहुत होती है। थोड़ा सा बीटरूट डाल दीजिए, सिरका डाल दीजिए और इसको रख दीजिए एक घंटे के लिए, नमक डाल दीजिए, बहुत बढ़िया सा पिंक अनियन बन करके तैयार हो जाएगा। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि अक्सर कई बार ऐसा होता है कि कुछ चटपटा खाने का मन करता है या बच्चों को लग रहा है कि हमें कुछ अच्छा सा खाना है, तो आप ये पराठा बना कर दीजिए। मैगी मसाला लीजिए, नूडल्स का मसाला जो आता है ना वो लीजिए, चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च और नमक डाल दीजिए, अमचूर पाउडर डालिए, एक बढ़िया सा मसाला तैयार कीजिए और इस तरह से फोल्ड करते हुए एक बढ़िया सा पराठा उनको बना करके दीजिए। हर लेयर में आपको घी लगाना है और लगाना है जो हमने नमक बनाया है वो। बहुत ही अमेजिंग पराठा बनता है, एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। नेक्स्ट टिप है दोस्तों कि जब भी आप अरबी की सब्जी या आलू की सब्जी बनाते हो तो प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च को पीसने के बाद सारे मसाले नमक सहित इसी स्टेज पर डाल दीजिए, क्योंकि अगर आप बाद में इन मसालों को डालते हैं ना तो मसाले हमारी सब्जी में आलू या अरबी में अच्छे से मिल नहीं पाते हैं। विशेषकर नमक के साथ तो अक्सर ऐसा होता है कि नमक अरबी में मिल ही नहीं पाता है। थोड़ा सा बेसन भी इस, इस स्टेज पर डालिए तो उससे क्या होगा कि बेसन हमारा भुन जाएगा और हमारा जो सब्जी है वो बहुत अच्छी, मसाला जो है ना पूरा आलू और अरबी में बहुत अच्छे से लिपट जाता है और फिर वो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो इस तरह से आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा। सारे मसाले, नमक, अमचूर पाउडर, बेसन सब कुछ यहीं पर डाल दीजिए। लास्ट में अरबी और आलू डालिए और फिर इसको पाँच से सात मिनट तक धीमी आंच पर रोस्ट होने दीजिए। बहुत ही अमेजिंग और टेस्टी सी सब्जी बनकर के तैयार होगी। आप एक बार ज़रूर प्रयोग कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, अगर नहीं लाइक किया है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए। नेक्स्ट पे दोस्तों कि कई बार हम डोसा बनाते हैं या चीला बनाए और हमें बनानी है नारियल वाली चटनी, भुने चने की दाल वाली। अब हमारे पास भुने चने की दाल नहीं है तो हम क्या करें? तो आपके पास यदि भुने चने रखे हुए हैं तो आप क्या कीजिए, उनको गर्म पानी में डालिए, थोड़ा सा पानी उनका निकाल लीजिए और फिर उनको डाल दीजिए ठंडे पानी में। तो क्या होगा कि जितने भी आपके भुने चने हैं ना, उनका छिलका पूरा निकल जाएगा। ये देखिए भुने चने किस तरह से अब हमारे भगोने के ऊपर आ गए हैं, इनको आप निकाल लीजिए और फिर नारियल के साथ में इनकी बढ़िया सी चटनी बना लीजिए। आपको लगा, लगेगा भी नहीं कि आपने ये भुने चने की दाल से चटनी नहीं बनाई है। इसी तरह अगर आपके पास ताज़ा नारियल नहीं है तो आप डेसिकेटेड कोकोनट के साथ भी चटनी बना सकते हो। नेक्स्ट पर दोस्तों कि इस तरह की जो ड्रमस्टिक आती हैं, सहजन की फली जिनको हम बोलते हैं, बहुत फ़ायदेमंद होती हैं, बहुत कैल्शियम होता है इसमें, हमें ज़रूर खाना चाहिए, लेकिन इनके साथ प्रॉब्लम होती है कि इनको खाया कैसे जाए। तो एक तो आप उबाल कर इनका गूदा छान सकते हैं, दूसरे मैं इस तरह से क्या करती हूँ, इनको स्क्रैप कर लेती हूँ और स्क्रैप करके फिर हम इसे चाहे सांभर में डालिए, पराठे बनाइए, इससे इस तरह से हम आसानी से खा सकते हैं। तो आप इस तरह से खाकर देखिएगा। नेक्स्ट फिर मैं व्रत के लिए लेकर के आई हूँ दोस्तों। इस समय व्रत चल रहे हैं, आप लोग भी खीर बहुत बना रहे होंगे, साबूदाने की खीर बनाते हैं, गाजर की खीर, कद्दू की खीर या फिर लौकी की खीर। तो लौकी की खीर मैं जिस तरह से बनाती हूँ, आप एक बार बनाकर देखिए। लगभग एक लीटर दूध को मैंने इसको उबलने रख दिया है आँच पर और ये धीरे धीरे हो रहा है थोड़ा सा गाढ़ा। जब ये हमारे लेवल तक गाढ़ा हो जाए, यानी एक लीटर यदि दूध है तो इसे आधा लीटर होने दीजिए। इसको अच्छे से धीमी आंच पर धीरे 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 उबलने दीजिए और जब ये गाढ़ा हो जाएगा तो हमें इसमें क्या करना है कि फिर हम इसमें मिलाएँगे लौकी। अब लौकी को मैंने बिल्कुल अलग तरह से मिलाया। अक्सर ये समस्या आती है कि अगर आप उबलते दूध में लौकी डाल देते हैं तो लौकी हो जाती है, लौकी दूध को फाड़ देती है कई बार। मेरे इस तरीके से ना लौकी बिल्कुल भी नहीं फटेगी। ये देखिए दूध हमारा लगभग आधा हो चुका है और मैंने इधर क्या किया है, लौकी को ग्रेट कर लिया है, एक पैन में डाला है थोड़ा सा घी, उसमें डाली इलायची पाउडर और मैंने यहाँ पर लौकी को डाल दिया है। आंच को बिल्कुल धीमे रखिएगा और लौकी को हमें गलने तक पकाना है। जब हमारी लौकी अच्छे से गल जाएगी ना तो हम क्या करेंगे कि इसको हम मिला देंगे अपने दूध में हल्का सा गलाकर। और अब इसको फिर हम धीरे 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 उबलने देंगे और जब तक उबालेंगे जब तक कि लौकी और दूध एक जैसा नहीं हो जाता है। इधर हम मिठास के लिए क्या करेंगे कि गुड़ पाउडर लिया है, उसमें थोड़े से पानी के छींटे डालिए और इसके बाद में धीमी आंच पर इसको मेल्ट होने तक हमको पकाना है, जब तक कि हमारा गुड़ मेल्ट नहीं हो जाता है। ये देखिए हमने कोई चाशनी नहीं बनाई है और जब ये गुड़ पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब हम इसको अपनी खीर में मिला देंगे। आप एक बार ऐसी खीर बना के देखिएगा, बहुत हेल्दी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। तो ये थे मेरे आज के टिप्स एंड ट्रिक्स। जल्दी ही मिलते हैं नए वीडियो में। Bye bye.